यंग्स्टर्स छोटी उम्र में बड़ी काम्यावी पा लेते हैं जैसे हमारा आदित्य उम्र सिर्फ 25 साल लेकिन 25 से ज्यादा लड़किया घुमा चुका है मल्टीनेशनल कंपनी में वाइस प्रेसिडेंट है अपने काम में वो इतना माहिर है कि उससे बड़ी उम्र के कई लोग उसे सर कहके बुलाते हैं और सेलरी इतनी कि उससे पूरी रयाशी करता है और अपनी कंपनी में वो नंबर वन कहलाता है आदित्य डबल लाइस्टायल जीने वाला यंग्स्टर है महंगी से महंगी बाइक और सुन्दर से सुन्दर लड़कियां आदित्य बहुत ही शौकीन यंग्स्टर है उसे कार और महंगे कपड़ों का बहुत शौक है उसकी लाइफ का फंडा है जियो तो शान से और वो रहता भी है इस आली शान 5BHK के घर में इनसान को अक्सर जो मिलता है वो उसकी कद्र करना भूल जाता है जैसे की आदित्य छोटी उम्र में इतनी काम्यावी हाथ लगी कि आदित्य उसे ग्रांटिड लेने लगा अपने आपको सबसे बड़ा समझने लगा अपने एहम के चलते होटल में उसने मारा-मारी की तोड़ फोड़ की और एक आली शान होटल को खंढ़र में तबदील कर दिया शादी के मंडप में घोड़ा लेकर पहुचा और वहां अपने घमंड के चलते उसने शादी के मंडप को शमशान बना दिया दारू के नशे में इस तरह धुत था कि उसने पूरी वाइन शॉप को जला कर स्वाह कर दिया कल जिस आदित्य के पीछे लड़कियां पड़ी रहती थी आज पुलिस और स्पेशल फोर्स पड़ी हुई है कुल मिला के एक शरीफ well-to-do इनसान से अब वो एक most wanted criminal बन गया है शहर में इतने सारे ब्रास और अभी तक intelligence की कोई report भी नहीं आई पब्लिक confused है सर बाते बना रही है वो आदमी ने किया नेक्सलाइट ने या किसी आदंगबादी ने वो पागल है मुझे उससे कोई मतलब नहीं जस्ट गोइंट कैच इम सर सर हमें एक एड्रेस मिला है इंस्पेक्टर आनंद यस सर यहांडल दिस हैंडल ही नहीं सर मैन हैंडल करके मैं उनसे सच उगलवाऊंगा जो हाथसा हुआ है उससे लोग काफी डरे हुए हैं पुलीस अभी तक इस हाथसे के बारे में कुछ भी बता नहीं लगा पाई है जैसे ही हमें इसके बारे में कोई जानकारी मिलेगी हम आप तक पहुचाएगे कि अहीं है हर बंदा खुद को हीरो समझता है पर मेरी लाइफ में मुझसे बड़ा विलन कोई नहीं है मेरा नाम अधित्य है उम्र 25 साथ मुझे लगता था पाटी मस्ती फ्रेंड्स लड़कियां याशी दारू लाइफ है तो बस यही है पर मैंने सुनाए कि आत्म हत्या वही करता है जो प्यार में 100% मार्क्स लेकर पास होता है जो फेल होता है वो यह कोशिश कभी नहीं करता मेरी इस कहानी में कई किरदार है उनमें से एक है यह लड़की विनिशा मैं और विनिशा कभी लिव इन रिलेशन्शिप में थे लेकिन मेरे लिए वो टाइम पास थी और उसके लिए मैं उसकी लाइफ इसलिए इसे लगता है मैंने इसके प्यार का खलत फाइदा उठाया और अब इसकी लाइफ का सिर्वे की मिशन है और वो है मुझे अपने हाथों से मारना शी वांस टू किल मी जाया पुम मुझे अपने हाथों से वांस लाइफ्ह अपनेह प्ले प्ले वांस यह ब्रो आपके अलो यह चाल्ड यह चाल तुम जैसी हसीना हो तुम्हें रोज मरने को तैयार हूँ तुम्हें तो लोकर मे रहना चाहिए वरना पूरा शेयर घायल हो जाएगा अक्सर लाइफ का दी एंड अक्सिडेंट से होता है पर मेरी लाइफ शुरू हुई अक्सिडेंट से मैंने तो सोच लिया है अब मैं ये लाइफ बिना अंजली के नहीं जी हूँगा अंजली है तो अधित्या है I love you, Anjali लोग मुझे स्टर्ड और प्लेबॉई बुलाते हैं लेकिन मैं लाइफ बॉई हूँ यह Excuse me, Sir, Sir कौन है यह चेरकोट इतनी सुन्दर लड़की लेके आया है और उसके सामने बरतन साफ कर रहा है Sir, car number 4565 Perfect धुक गई है, Sir What? मैं जब पाक कर रहा था तो किसी ने पीछे से आके ठोक दी उसे You bloody idiot मेरी car का आटो रिक्षा बना दिया क्या Oh no Hi, पैचाना मुझे अरे उस दिन जिस पैचारे को तुमने ठोका था, वो मैं ही तो हूँ What? क्या यार, तुमने पैचाना नहीं? नहीं तो Bumper टूड गया, डिक्की अंदर खुज गई अरे, आज कल की लड़किया कितनी मतलब ही हो गई है एक तो ठोकती है, उपर से भाव खाती है और पपलु टपलु को रेस्टों में लाकर रोमांस रोमांस खेलती है कहां वो डालना कहां में देसेगी और उसको I love you और मुझको हुआ रियो कितने पैसे चाहिए? सौ करोड़ वाट? इतने पैसे नहीं है ना, तो मेरे साथ ए कॉफी पी लो बस सब सेडल हो जाएगा एक बात बताओ, तुमके यह मुझसे लड़ने आया हो अरे लड़ने नहीं आया हूँ, तुम्हारी हेल्प करने आया हूँ वैसे उस थकेवे का नाम क्या है? शट अप, जयंद ओ, शट अप जयंद एक काम करो उसे ड्रॉप करो और मुझे पिक अप करो एक्स्क्यूज मे देखो, ना तो तुम्हारा बॉइफरेंड तुमसे प्यार करता है ना ही तुम्हारे दिल में उसके लिए कोई फीलिंग्स है, मैं जानती हूँ मेरे दिल में उसके लिए क्या फीलिंग्स है यह तुम्हे प्रूफ करने की जरूरत नहीं है अगर प्रूफ कर दिया, तो तुम्हें मेरे साथ कॉफी पीनी पड़ेगी क्या हुआ? गाडी को ठोक दिया किसीने I will kill that idiot आज कल किसी का भी भरोसा नहीं है कौन किसके साथ बैठा और किसको देख रहा है पता अच्छा, अभी तुझे कॉरता हूँ अभी प्रूफ कर दिखता नहीं अंधे हो क्या सौरे साथ माफ करतीजे अब इस तरह किस्टमर्स को और गनिक और हैजिनी खिला देओ इस इस अव यू दिल विकस्टमर्स उस तिन एक्सिजिट के बाद अगर वो मर जाता तो अच्छा होता मेरे टैलेंट को परखने के लिए मुझे एक छोटा सब प्रोजेक्ट दिया गया है सो प्लीज विश मी लख विश कंपनी ब्रो कंपनी अलकाइदा इसस किसमिस इस प्रोजेक्ट के लिए मैंने इस होटेल में पांच मिनट के अंदर एक किलोमेटर के रेडियस के सारा इरिया डिस्ट्रॉय हो जाएगा अगर कोई भी बच गया तो मेरी नौकरी चली जाएगी तो प्लीज मेरे साथ को आपरेट कीजिए टोंट वरी पांच मिनट बाद किसी को पता नहीं चलेगा भागो अरे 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 डुको रुक जाओ यार मेरी नौकरी चली आएगी जाओ मत बेरोस्कर की बद्गों लगेगी भागने का कोई पाइदा नहीं है अरे मच जाओ इसको पीज़े तो पांच करो कहां गए सब किसीने का यहां पर बॉम है वाट इसलिए सब भाग गए और जायंत वोदको वोड़ा डरपोग रेस में सबसे आगे और तुम यहां मेरी खातिर रुके यह अरे तु चलो यहां से रुके क्यों हो बॉम भट जाएगा वो अफवा मैंने पहलाई थी क्या तुम्हें क्या लगा इस तरह की आफ़ा पहला कर तुम हीरो बन जाओगे तुम्हें एक बार कहके तो देखो तुम्हारे लिए हीरो तो क्या टेररिस भी बन जाओं यह स्माइल मार डालेगी पर तुम्हारे साथ जीना चाहता हूं प्लीज एक कॉफी पीलो ना परवान चड़ रही थी आदित्य का लड़कियों के साथ बैठना और उनके साथ बात करना बिलकुल पसंद नहीं था इसलिए उसने उस पर बैन लगा दिया सिगरेट पीना और शराब पीना भी अंजली को बिलकुल पसंद नहीं था उसने उसकी शराब और सिग्रेट पर भी बैन लगा दिया सुबा होती तो अंजली से गूड मॉर्निंग सुनकर सब कुछ मानो आदित्य के प्लैन के मुताबिक चल रहा था लेकिन खिस्मत को ये प्लैन मन्जूर नहीं था क्योंकि इस कहानी के साथ अंडर वर्ल्ड की कहानी भी जूडी थी देवराज भाई ड्रक्स के धंदे के बेदाज बाच्शा थे धंदे में उनकी टककर का कोई भी नहीं था रगू और साथू दोनों सगे भाई उनके लिए काम करते थे सारा धंदा वो दोनों ही मैनेज करते थे जिस दिन देवराज भाई को पता चला कि उनकी बेटी नशे की आदी हो गई है उसी दिन से देवराज भाई ने नशे के धंदे पर फुल स्टॉप लगा दिया और पलट के उस धंदे की तरफ देखना भी गवारा नहीं किया लेकिन साथू और रगू इसी धंदे को आगे बढ़ाना चाहते थे देवराज भाई ने रगू को मार डाला साथू को ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी और उसने ठान लिया कि वो उससे बदला लेगा जब कमला को वो रिहाब सेंटर ले जा रहे थे तब साथू ने उसकी गाड़ी के नीचे बॉम लगा दिया साथू को लगा कि कमला भी मर गई पर कमला जिंदा थी क्या कर रहे हो नाई ड्रस अच्छी है लास्ट यह बर्दे पर पहनी थी भूल गए क्या अरे मैं कैसे बूलूँगा मैंने ही तो गिफ्ट दी थी तुम्हें ये डाड ने दी थी तब हम दोनों की मुलाकात नहीं हो इती ना शाट आप हमारे अफेर को शुरू हुए दो साल हो चुके हैं रियोली ऐसा लग रहा है आज ही सुबा मिलें डाड को हमारे बार में पता चल गया है वो मेरे लिए रिश्टा डून रहे हैं प्रकास अंगल के बेटे ने तो हां भी बोल दी है तुम मुझे पसंद आ सकती हो तो किसी को भी आ सकती हो बी सीरे साधी तुम्हे मेरे डाड से बात करनी होगी ठीक है चलो तुम्हारे डाड से बात करते हैं और डाड नहीं माने तो भाग कर शादी करेंगे पकड़े तो पता है क्या अंजाम होगा तो आपनी जान दे दूँगा रियली रियली मतलब रियली रियली आई लव यू आदी आई लव यू आई लव यू अंखे बन करो ये ए मतलब ए मतलब हमारे नाम अंजली आदित्या तो तो क्या अगर तुम मुझे बता दो कि आज क्या स्पेशल दे है तेन आम ओल यॉर एक मिनिट हाँ येस बंपर ओफर के साथ कंडिशन सप्लाई का लोचा कर दिया हाँ ठीक दो साल पहले हमें इसी जगा पर मिलेते हैं ना तुमने आज से दो साल पहले मुझे फेस्बुक पर फ्रेंड रिक्वेड्स भेजी ती यह ना हां यह भी यह हां तुमने तंहे आज को की दी का दलड यूजे प्रफोज है आज वो दिन नहीं है सब्सक्राइब Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday dear I am Jim Haritya! Happy birthday to you! Oh, thank you so much! तू रहो मुझसे! Sorry baby, I am so lucky! मैं अपना birthday भूल गया, लेकिन तुम्हें याद था! आज के बाद मैं अपना birthday कभी नहीं भूलूँगा! Just shut up! This is too much! मैं अपना birthday भूला हूं तुम्हा थोड़ी? हम पहली बार कब मिले तुम्हें याद नहीं तुमने प्रपोस किस दिन किया वो भी याद नहीं मेरा बुद्ध याद नहीं कुछ भी याद नहीं मैं ही पागल हूं जो तुम्हारा बुद्ध याद रखे ये सर्प्राइस प्लान किया और एक तुम हो जिसने मुझे निराश कर दिया मैंने कब कि मुझे यह सब याद नहीं है जब मैंने पूछा आज क्या स्पेशल है तो तुम्हें बिलकुल याद नहीं था इसका मतलब यही है ना कि तो मुझसे प्यार नहीं करते हो सब कुछ भूल जाना भी प्यार होता है मेरा प्यार इतना गहरा है कि उसके आगे क्या हुआ तुम चपके हो ओ असपस लोग हैं क्या जब भी में किस करते हो तुम रप्लाइ में मुझे किस करते हो अज क्या हो गया अधी कौन हो तुम अलो ये सब बोलने की हिमत कैसे कि तुमने बैं चीटो करें अधी बड़ यार यह थेंक्यू जो अजले अरे अजली सुनो मेरी बाद अजली अंडर वर्ल्ड का बेदाज बाद्शा है साधू साधू संग ऐसा कोई काला काम नहीं है जो साधू कौझ दो उन्हें करते यो समझ लीजी कि का दूसरा नाम है साथु भाई जेक व्रादर किस तरह कमेट्डी में बार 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 कमेट्डी बोलते ना बाई वैसे बार बार चैस न ही बोलते णियुक यह जोड़ा कि मैं आपने भंटरों किसने कहा था कि देवराज की चोकरी कमला लुढ़क गई है आप उन बोला था आप उन नहीं उस दिन आपको वो ब्रेकिंग न्यूज दी थी अच्छा इधर आ गोलू मोलू कालू तु गेम खेलेगा कौन सा अरे जिसमें छड़ी को बॉल से मारते हैं गोल्फ हां ये देख ऐसे उठाया और ऐसे पकड़ा देख रहा है ना जी भाई अच्छे से देख वाल तुम्हें आप उनकी भी दुलाई हो जाएगी बाई बाई देखो ना आप जीत गए जैसमें आप जीत गए जो सादू को पक्की खबर नहीं देता सादू उसकी खबर ले लेता है अरे बाबा मुझे खून खराबा पसंद नहीं अब उनक अपला किया यहाई को पता नी चल लो मंगतर अप में गया खाम से अरे यह क्या क्या तुने अपने आपको मार दिया उस दिन जब कार में ब्लास्ट हुआ था तो अपने को लगा कि कमना बर गई पर बाद में आप उनको पता जोना कि वह नहीं मरी थी सिर्फ उसका बाब बना था अरे तो क्या हुआ चोटी मूटी गलितियां हो जाती है अब से सच चुपाया था जूट बोला था मतलब भाई जब आपसे कोई जूट बोलता है तो आपको क्रोध आ जाता है इसलिए मैंने सोचा कि आपके हाथो कुट्टे की बहुत मरने से बहतर इंसान की बहुत मर जाओं जूट उसने बोला तो मैं तुझे क्यों मारूंगा मुझे ऐसा लगा था अरे तु तब मुरता जब मुझसे जूट बोलता खाली फोकट कोला पूरी घुजा के भेल पूरी निकाल ली आपकी खुशी के लिए अपने खुद खुशी का ट्राइमारा अब आप उनको एसी वाले होस्पिटल ले चलो होस्पिटल ले चलो मरने क जल्दी टपक जाएगा इसको शेयर आटो में डालके भागा दें बेकार की मच-मच आप उनको पसंद नहीं अब यह ठक्राल गेम में कोई लोचा किया अगर आपके हाथो मरने से अच्छा है अपना खुद्राम नाम सत्यगर लेता हूं यह वही विनीशा है जिसके दिल में आदित्य के लिए पहले जितना प्यार था आज उससे ज्यादा नफरत है इसे लगता है कि आदित्य ने इसकी फीलिंग्स का फायदा उठा के इसे अपनी से दूर कर दिया है कुछ भी हो जाए यह आदि को मार कर अपना बदला लेना चाहती है आदित्य को कई बार मारने की कोशिश कर चुकी है और हर बार इसका वार पहले से ज्यादा खतरनाक होदा है अब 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 आदित्य कोशिश कर आदित्य कर दो जोड़े ने बार रिकाव ने जाए तो ज्यादे वाले हमको भी लेजा साथ इस मी इस मी मिस्टर कपूर आप यहां यह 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 थाए थाए इस फोटी डिक्की में घुसके किसके लिए फील्डिंग लगा रहे थे फिल्डिंग नहीं, सेटींग कहो जो मैं तुमारे ले कब से लगा रहा हूँ ओफिस कदम होने के बाद तुमने बताया था ना कि तुम घर गप कर टली हो जाती हो कश मेरे हाथ में इतनी पावर होती ना, तुम्हें ने तुम्हें सीधा अमेरिका का प्रेसेडेंट मना दिया होता, लेकिन हमारे M.D. उस जाहिल डफर इंसान है, उस जूनियर अधित को हमारा बाप बना के भीज़ दिया, तुम्हें आज़ती अपर दोरे डालती हमा, तुम लिफ्ट तो आप जैसे बड़े लोगों के लिए होती है, मैं तो सीडी से चला जावगा, अब आइडिया आया, आदी आदी, विट विट विट, मैं आए, थांक्यू, क्या आदी, तुम और स्टीव तो बचपन के दोस्त हो न, तो तुम्हारे बीच में ये पंगा कैसा, म तुम्हारे लाइफ में अगर लड़की की एंट्री होगे तो दोस्तो आपने आप एग्जिट हो जाएगे न, वैसे स्टीव को अचाने प्रमोशन केसे मिल रहा है, इसकी बज़ा हमारी फ्रेंशिप नहीं है, उसका टैलेंट है, अरे वा, तुम्हारी इमानदारी तो खर सोना है, ये बाद जरा चेर्मन को भी पता चलने दो, उनके सामने स्टीव को जूर का जटका धीरे से दो, फिर देखो वो लाइन पे आ जाएगा, मैं समझा नहीं, चुप चाप जाओ और स्टीव के बैग से प्रोजेक की सीड़ी निकाल कर मुझे दे दू, कॉन्फरेंस नहीं मिलेगी, टेंशन धीरे धीरे पड़ेगी, जब उसका प्रेजेंटेशन कवीता प्ले करेगी, उसका फ्यूज उड़ जाएगा, कवीता प्ले करेगी, सार ये चीटिंग है, एक्जाक्ली, स्टीव अपने प्रमोशन के सारी उमीदे छोड़ देगा, जैसे ही चेर्म होगे, एक्सक्यूज भी सर, एक गलत वैमी हुई है, ये प्रेजेंटेशन कवीता के नहीं, स्टीव की है, एक्चली सर बात ये, मिस्टर अधी, टेंशन मतलो, तुम्हारे बात ये कपूर सुनाएगा, सिडाम, सर, ये कवीता का प्रेजेंटेशन नहीं है, लेकिन बात इ सीधी नहीं है, पहले भी स्टीव ने जू भी प्रेजेंटेशन बनाये, वो सारे कवीता के थे, मिस्टर कपूर, टेक निसेसरी अक्शन, शूर सर, थैंक्यू, ये सब क्या था सर, तुम्हें चीट किया रे, हेलो, एक फिट, अंजली, रुको, मैं अच्छा में आ रहा हू मैं जब कॉन्फरेंस में था, तो अंजली ने मुझे फोन करके फॉरण मिलने को कहा, और मैं सब कुछ छोड़ ज़ार के उससे मिलने चला गया अंजली, ऐसी कौन सी अर्जेंट बात है, मैं इंपोर्टन मीटिंग छोड़ कर आया हूँ ये समान किसका है? तुम्हारा, I am breaking up with you इन सूट केसे में तुम्हारी दी हुई ड्रेसेज, गिफ्ट, डियोज, वाचेज और बाकी सारी चीज़े हैं मैंने फैसला कर लिया है कि अब मैं तुम्हारी एक भी चीज अपने पास नहीं रखूँगी तुमसे नाता तोड़ कर, मैं कल से एक नहीं लाइफ शुरू करने वाली हूँ जयन्त और मैं शादी कर रहे हैं गुडबाई अंजली, अंजली पागल हो गई हो क्या टेट भूल गया तो किसी और से शादी कर लोगी वैसे मुझे सब कुछ याद है पहली बार हम 15 देपरिल को मिले, दूसरी बार में सेकेंड को तुम्हार अपड़े 11 सेप्टेमबर, इतना काफी आउर सुनाओ कोई ज़रूरत नहीं है, वैसे भी अब मेरी बेटी को तुम्हें कोई इंट्रेस्ट नहीं है अंकल, यह क्या कह रहे हैं? दैड, इससे बात करना बेकार है यह बेशरम तो है ही भूलक कर भी है, अब से तुम्हें कुछ याद रखने की ज़रूरत नहीं नहीं ना कोई डेट्स, ना कोई दिन, ना ही मुझे वैसे जो भी मुझे कहना था, मैंने इस लेटर में लिख दिया है इसे आराम से पढ़ना और मुझे भूल जाना, ओके? सर, आज सुबह की सेसी टीवी फूटेज दिखाए ना अच्छा, तो मेरा प्रमोशन रुखवाने के पीछे आदित्य का हाथ है कभी मौका मिलेगा तो बदला ज़रूर लूँगा एई स्टीव, चल्दी अपने वाले रेस्टोर पे आना यार एए बिड़ो, बोड़ी पर तेरे मास नहीं, खाताओं रोज में तंदूरी टिका घास नहीं, जब आप उनकी सटकती है ना तो दुनिया इद वतर भटकती है, काना बोलके शानो रुखो, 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 उसने किसी और को काना बोला, तू क्यू बढ़कर है? एए लगा के कवीता को आगे पहुंचा के यहां पर बाबा की तरफ प्रवचन दे रहा है, तूने क्या सोचा था अधित्या अकेला है, चार्ज हो जा मेरे दोस्त, सब के वेके टोड़ा दे, यह काना बोच शाना बन रहे है, मार इसको, यह लंगुर मारेगा, चलो रहे, लगत बता इसके मौत आये, जो आप उन से पंगा लिया है, आस तुझको कोई ने बचा सकता रहा है, मामो, यह हलमेट तेरा स्पिर बताएगा, तुछे नहीं, बोल, बोल, रास दिल का खोल, बोल, बताता है या नहीं, बताता हूँ बाई, अब ही बताता हूँ, तो जल्दी बो बाई, वो लोगोने लड़की छुपा के रखी है, एड्रेस बता, बता रहा हूँ पत्मा को खाल जुपाया है, तुझको को जल्दी बोल, तो हाई लाइन अपाट्मेंट, 9th floor, फ्लाइट नमर 99, अजयू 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 अजय यार्य यार्यार करो अपसमप चलो काये का यार वह, थर्ड स्टैनडर्स से मुझे बेस्टी बेस्टी कहें के नौकर बना के रखा है, तुझका है तो साल पहले इसका दिमाग घटा वा था, आप ता दिमागी गाया ये भी सच है अजले, वस लड़की ने इसकी लाइफ बरबाद कर दिये, तुने कितने पाप की है, आज मेरी वार्ट लगा के तो यहाँ पी के इंजॉय कर रहा है, नौकरी की बैंड वजाई फिर मुझे बजवाया, यह आपको वाइलेंस बसन नहीं, वह आप उनकी बॉटल है, दे ही दे है, अबे, यह तो तो तेरी बरबादी का जस्त मनाय जा रहे है, अजली मुझे चोड़के चली गई रहे, सच में तुने पीना बन कर दिया था, फिर शुरू की है मतलब पार्टी, अरे मतलब यह के यह तली होकर गटर मिगरने वाला है, और तो और यह सब की धुलाई करने अब ही पार्टी शुरू ही है, अंजली के साथ तीरा बैट लग गया, अंजली, क्या हो गया रहे विडू, आप उनको बता, यही बुलेटर है, यही बुलेटर है, यही बुलेटर है, यही बुलेटर है, तो जान गया ना, अंजली, तुझसे कितनी नवफरत करती है, हाई, Mr. Useless Fellow Aditya, दो साल पहले तक में हमेशा खुश थी, तुम्हारी मेरी लाइफ में इंट्री होई, और मेरी लाइफ हो गई, हम तो रोज मिलते थे, लेकिन तुम्हें मेरे बारे में खुश यार नहीं रहता, इसलिए यह पक्का हो गया कि तुम्हेरा प्यार प्यार नहीं जोग था, यह चीटर, इंशोट तुझे गेत आउट कर दिया, उसने जब चीजे लोट आई तब भी उसकी आखो में प्यार दिख रहा था मुझे, जैसे गली के कुत्ते को भगाते हो ऐसे तुझे लात मार के निकल गई, तुझे एक करवा सच बोलूं क्या, चाटिंग, डेटिंग, मीटिंग और फ्लेटिंग, यह लड़कियों के शौक होते हैं, अगर तुम बात करो लाव शादी और तो लाइफ से अंजली को कंट्रोल ओल डिलेट कर, फ्रेंड्स को एड़ कर, और लाइफ से रिस्टार्ट कर, मैं सुझू करने जाते हैं, जा जा किया, एक पेक बाला, लड़की मंगती है तो बता, अपे देखे का तो देखते नह जाएगा, एवान है, मस्ते है, एकदम मस लड़के, बुड़ इवनिंग, कम कविदा, बैठो, आराम से बैठो, अराम से बैठो, अराम से बैठो, एस ही बेभी का एशास, हां, आज, तुम लोग अपे तक जिन्दा हो, वा, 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 खपूर, क्या टाइमिंग है तेरी, मतलब, मतलब तेरी को यहाँ देखकर हाथ की हतेली में सलट खुझली हो रही है, क्यों रहे स्टीव, इतना साब होने के बाद में तु इस दुखेबास के साथ है, कौन क्या है, मुझे सब पता है, इसने तुम्हरे ठकले, वेज मंचुरियन विट पनियर बिर्यानी, शेजवन चोटी के साथ है, हाँ, वो भी, इसको छोड़ दे, हाँ, पगार उसको, अभी बताता हूं, तुश्रीप में हाथ साफ मत करो, प्लीज, कैफोल सर, कैफोल, तुम्हारा ध्यान के सर्फ बिल की तरफ होता है, सिक्रिटी वालों को बुलाओ, और उसकी धुलाई करो, अच्छा, उसका साथ दे रहे हो, अने दोशमनो, पाजए करें, बतात्तत है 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 अज़िए है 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 मेरे और मेरे दोस्त के पीच आग लगाता है त्वेरी पापी यहि beş हरा नहीं च्भी एह हरा हरा नहीं कökट छूुदी स्टसों उप हो अडि़िम ह vill हो ऑった घह भी गो उड़ прाफ आहा मेरी कार मुझे लगा था उस लड़की के लिए तू मुझे अपने डाट हम सब को छोड़ के चला जाएगा कभी नहीं सही है वैसे जिस तरह पिशेक बच्चन के लिए उसी तरह यह अपने पापा के लिए यावा अभी तो लड़की ने इसे टांग दी है अब डाटी को क्यों बीच में घसीट रहा है उस लड़की की वज़े से इसके डाट दूरों गहरे रहे वह उसने उन्होंने ओल्डेजों में भिजवा दिया है रियाब सेंटर में ओल्ड सिर्फ नसेड़ी नहीं हुष्ण कोठा जुआ ड्रग साब के शौकिन चसके को मसके की तरह भगाने के लिए रियाब बेज दिया और हमारा के बंदू पपा को याद करता है अच्छा यानि इसका दिमाग प्यार से पापा पर शिफ्ट हो गया है अच्छा याद को बूल गया ता डैडी को बूल गया सारे तोस्तों को बूल गया रूमत भाई बस अब बात हुआ उसा हमेशा के लिए बूल जाओंगा उसकी एक पी निशानी नहीं चाहिए इस थर्ड क्लास अंगूठी को भी फेक देता हूँ आँ रहा है झाँ एल्या आँ उस्पार दक्का देठिक चाथ हांदे न भाई यहाँ बच गया रे आसमान से किरा स्टूपड का डाड आजा ओ स्टीव डाड यहाँ क्या कर रहा है हम तो आपकी को डूड़ने के लिए बटक रहे थे साथ में आधी भी है आधी भी यहीं पर है क्या तो वो अंदर नी जाता तो आप बार के साते दीवार कूद के अच्छा फिर वो अंदर किसे उठाने के है क्या मनोहर कहीं मिल नहीं रहा है हां सर उसके साथ साथ कमला भी गायब है पेशिंट इस इंपॉर्टेंट चलो ठूड़ो उन्हें सब्सक्राइब यह क्या कर रहा है यह समींको मेरी गुरान की तरह क्यों गूम र सब्सक्राइब हम लगाएं अब तुम दुनों के लिए रृम रुटे बेल्टा के री तोम्हार नहीं है उसको फिटें नो मनोहर के लिपारेंद में कर्दी हुँ सब्सक्राइब करती हुआ रहाद यह को ढ 영상 च openness के सब्च influences अब इसका नाम ने पूछा डैडी की गल्टेंड अपने बंधू की नहीं मम्मी डैडी येस माइसर अगर दारू है मेरी लाइफ तो कमला है उस लाइफ का प्यारा नशा मेरी उम्र पच्पन की और मेरी कमला तेइस की उम्र पेमज्जा भी संचुरी मारनी है उतारो इसको तो मुझे कमला चाहिए अरे वा आधी की नहीं मा आधी से छोटी है तो बड़ा बेटा चोटी मा के पैर चुके आशिरवाद लेगा और चोटी मा बड़े बेटे से कहेगी तुझे मेरे भी उम्र लग जाए ब्यार में इम्तिहान होता ही है लेकिन मैं एक बाप और बेटे की बीच नहीं आना चाहती मैं जा रही हूँ कमला तुझ भी नधूरा हूँ कमला जैसे बिन भूल का गमला मुझे छोड़के मच जा मैं तुझे एक बात बताता हूँ अब तक इसकी साथ से जाधा गल्फ्रेंड्स को बिना अना कानी किये मैंने चुप चाप एकसेप्ट कर लिया तो ये मेरा लाडला मेरा इकलौता मेरी 31 गल्फ्रेंड अपनी साथ्वी मा यानि कि मेरी साथ्वी बीवी को आखिर क्यों एकसेप्ट नहीं कर रहा है एक ऐसी जिन्दगी जीने का क्या फाइदा इसलिए मैं यह जहर पीकर मर जाओंगा यह संबत करो रुको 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 अधिर मर नहीं है तो फिर हम दुनों साथ मरेंगी करो करो यार प्यार के लिए मर्मिटने की यह भी कोई उम्र हैWow माप बच्चों के प्यार को हम इंप है अगर बच्चे बाप के प्यार को हॉजय करेंगे तो फिर समाज क्या किया और यह इے च़स्मिश एकदम सही बोल रहा है चुप करो डैढ़े वो जहर मुझे दो बिल्कुल नहीं दोंगा अगर दे दूगा तो तो अपना फैस्टा पतल लेगा वैसे हम जाका रहे है घर पे खंबा पड़ाया गर में उस धोके बास लड़की के लिए मैंने टोटल पीना बंद कर दियागा अब क्या करेंगे तो खरीद लेते हैं वान टू थ्री फोर फाइव टेन फुल बॉटल्स खरीदें तेन फुल बॉटल्स हाँ गदारा कर लेंगे आदित्य काड़ी रोको है कि सिग्रेट दो जरा डैड़ी को दो दारू चाहिए मैंने सिग्रेट मांगी है कि साहब के लिए दारू मिम साहब के लिए सिग्रेट ऊपर वाला इस टली चर्सी जोडी को बनाए रखे यह जोड़की को दे कपड़े कम टट्टू जादा दिखरेले हैं तेन फुल बटल्स विस्की बॉक्स में डाल के देना मेडम पैसे मेडम मेरे पैसे है अलो मेडम दंदा क्यों मंदा करे लिए अगर जेम में पैसा नहीं है तो हम सब का दिल बहला के चली जाओ यह क्या है चोटा बड़ा जैसा भी हो धंदा धंदा होता है इन कोडियों से तुझे कुछ तो मिली जाएगा जा जाके बेज दे चाल रोकड़ा निकाल जाके सादू को कह दे कमला लॉट आई है कि सादू भाई का नाम लेकर फ्रीकी दारू मतले जा मुझसे बोल नदिया बहा दूंगा अब उनका फंडा सुन ले जब आप उनको नीन नहीं आदी ना तो आप उन दूसरों की नीन उडाते क्या चलना फिर मेरी भी थोड़ी नीन उडाते तुझे तो मैं सीधे नर्ग छोड़ क्या होंगी Smoking and drinking is injurious to health अरे यह गरम केटली शिमला मिरे चे को कहां से ला है यह है मेरी कमला यह तो सिर्फ ट्रेलर है कमला का हमला पूरी पिक्चर तो अभी कमला ने दिखाई का है यह डॉनों की डॉन है भाईयों की बहन है गुंडों की गुंडी है पूरा अंडर वर्ल्ड कमला का नाम सुनकर थर-थर कापता है कमला की कमलागीरी देखकर अच्छे-च्छे भाई-भाईगीरी भूल जाते है अभी नहीं उठेगा चलो येस अपनी अभी बोटल उठालो दारू लाने के लिए दुकान क्यों चलाई यह तो एक किलास पानी के लिए कुवा खोड टालती है वह तो दिख गया कमला का हमला देखके मेरा सिर्च चक्रा गया सादु भाई आज से आपकी दुकान बन देवराज की बेटी कमला वापस लोटाई है वो आप से अपने बाप की मौत का बदला लेकर रहेगी मैंने एक आदमी को उसके पीछे भेश दिया है मौका मिलते ही वो उसे टपकाड़ा देगा अगर तेरे आदमी ने उसे चुआ ना उसका गेम मैं करूँगा वो मरेगी तो मेरे हाथ हो ठीक है भाई जैसा आपने कहा है वैसा ही होगा प्लीज विलकम ड्रैडी आज तो नहीं बचेगा अदित्या इतने दिनों से अंदर जो बदले की आग सुलग रही थी आज ठंडी हो जाएगी तुने मेरे प्यार का फाइदा उठाकर मुझे यूज़ करके फिंग दिया आज तु गया काम से वहां पर है वहां पर कोई तो साधू इस तरह बखला गया कि उसमे अपने आदमियों को कमला को ढूंद कर लाने का हुकम दिया तेरा घर है के शीषमेल आएम प्रावड आप यू माइसाँ डेड़ी इतना प्रावड माथ हो यह घर इसका खुदका नहीं है कंपनी ने दिया लड़की के चकर में अपना घर नहीं बनाया इसलिए गर आप सॉरी डेड़ी डेड़ी की ट्रांग पकड़के क्यों रोता है बेटा दारू शूकरी और नौकरी परमन नहीं होते हैं आते जाते हैं यह सब मोह माया है सोचने का नहीं रोने का नहीं वह कमरा किसका है मेरा है लेडिया आज से मेरा है आओ डालिंग आश करते हैं भाई वो सब हॉलीडी अपाट्मेंट में गए हैं कंयों अट आओ विए बेस्टी हम आज कौन सब्सक्राइड यह आज कौन सब्सक्वारी मंडेज मेरा बर्टे यह का बस्कार कि मेरे बिस्टी को पने लॉट्वे का बर्टे तक जाद नहीं है टेडि अच्टी को भी यां द नहीं लेकिशन दॉ ए तेखना कितना मस्ट केक बनवाया यह तेस्ट करके देखरू उसने सिर्फ केक दिया ना मैं तुझे रापची गिफ्ट दूँगा तेरी गर्फ्रेंड तुझे तेरे बड़े पर छोड़ के गई ना लेकिन तेरा बेस्ट तुझे उससे भी बड़िया गिफ्ट रेगा हाई शेताल पदमाश कहीं के तुम लोग कौन है यह सीधे ओपर जा रही है कौन बला यह कुछ तो बता ऐसे कैसे कीजी को भूला सकता है तुझे तु अंचली को भूल जा और पदमा के साथ का दम बड़ा अब एसे गिरे भी हरकत करके अंचली को नहीं बुलना अखेली है अखेली है मैं ही जाओंगा मैं ही दिखूंगा क्या उसका तो उसका क्या उसका तो उससे देखके सब्णा लगा अठीक कर रहा है अरे वो लड़की नहीं है और रहे जश्मेश में जैसे दोस्त को बादे गिफ दे रहा या श्राब दे रहा है तो मैं हूँ ही और आजकल सबको वराइटी पसंद है पचास हजार पानी हुए पाचास हजार आखिर में सबसे हटके जो हूँ ट्याकर पहले किसी तो मुझे किया है तो मुझे क्यों बुलाया है तू कॉंसी कंपनी से आई है किसी कंपनी अपनी का घुलाम नहीं आजाद बंची हूं जचार पंकी भी हाद होती है चोड़ो मैं इसे छोड़ू नहीं यह औरत के जिसमें मरत तो नहीं कब से यही संजाने के तो कोशिश कर रहा हूं यह कोई लड़की नहीं लड़का है यह भी औरत नहीं है आत्मी है मतलब उसके पास वो नहीं वो है आखर क्या हो रहा है आपर इसने मेरे कपड़े क्यू पहने हुए अरे यह बैचारी भी अपने कपड़े नहीं लाई तो फिर आपको आदमियों क्या और इसको और तो के कपड़े पहनने चाहिए थे ना ट्राइ किया था पर फिट नहीं हुए कमला मैडम तुम्हारी फ्रेंड है मेरी फ्रेंड नहीं है मेरे डैडी की गल्फेंड है ओ तो पुलीस आपी को ढून रही है या पुलीस ओ एक बात तो बता ही नहीं कमला कौन है जानते हो आपको नहीं बता है देवराज की बेटी देवराज की बेटी है अंडर वर्ड के स दूँगा ने आप अकेले नहीं अंजली आएगी तो मैं भी यह पीऊँगा क्या कर रहा तुम लोग चलो अंदर आजाओ कमला को मैंने कल बताया था कि आज तेरा बर्थडे मेरी जान बहुत इमोशनल है इसलिए इसने तेरे लिए कुछ कीमती तौफे मंगवाई लौफ यू टैडी सौरी मैडम मैं आपके सारे पैसे लोटा दूंगी और यहां से चली जाओंगी रो मत पद्मा अंजाने में गल्ती से तुझसे मिस्टेक हो गई पैसे माइने नहीं रखते तेरे यहा अब आ ही गए हो तो दिल बहला के जाओ दूआ दे के जाओ खुश हो के जाओ मैडम बस आपने कह दिया ना वैसे भी मेरा काम ही है सब के चेहरों पर मुस्कुराहट लाना चलो हाज अदी के बद्रे को यादगार बनाते हैं अभी बार्टे पद्मा भाई तुवे बुला रहे हैं मेरी पड्डी का कमाडा करतीया बागो चलो भ को याजाओ जलो रे पद्मा भव जून चलो चलो जलो जल्दी कि अपने कार में अपने साइरत में एक दम हैपी हैपी अजली वेट्स जयन हाँ तुने कहा था तु अजली को भूल गया तु तो उसकी शादी मेला बिच अबेच शमीश अधी जाने दे उसे अधी कैसे हैं जोशी साब जी बढ़ी है आपके दियो थीक से बैठ सरा अधी आपके दू आपके अधी तो यहां कैसे पहुंचा फूल टाइट हो के मुझे इन्वाइट क्यों नहीं किया है चिलाओ मत इस मासूम लड़के की अपनी बेटी से शाधी करा के लाइफ बरबात करना चाहते हो शर्म जाते हैं जले वार नेकल जानता है यहां आना तेरे लिए सुसाइड जासा है करेक् आपकी बेटी का करेक्टर सबको बताना है मिस्टर अंजली के खिलाफ मैं एक शब्द भी नहीं तेरे में हिम्माथ है तो अंजली को ले जाके दिखा खाली फोकट मेरा टाइम वेस्ट मत कर तू बिचया मदन मोहन जी देखा आपका जमाई कैसे मर्द की तरह धंका रहा है अरे मैं इसे छोड़ूगा नहीं पुलिस टेशन जाकर तेरी कंपलेंट करूँगा मीडिया को बुला कर तेरी धजिया उडाऊंगा बोलूगा कि तूने अंजली का रेप किया और उसे शादी करने का जूटा वादा भी किया और प्यार के जाल में फसा कर उस बैचारी को कर दिया जगपती तुम्हारा बेटा मेरे बेटी के बारे में कसी बात कर रहा है आपके जमाई ने जो कुछ बोला है इतनी पूरी बात है तो मैंने भी नहीं की क्या जूड़कर नमूना दावाद लाए हो एक रिक्वेस्ट प्लीज एक बार अपनी बेटी को बाहर पुला उसके सामने तिल खोल के असलूपर चला जाओंगा ऐसे किसे जा सकता है साथ में अंजली को भी लेकर जा अच्छा ए अंजली बाहर निकल अजली टाइम पर फो प्रफर तरूज अच्छा बताओ तो मुझे कहां पर ढूंन रहे हो शादी कहां में अरे वह क्या कर रहे हो मैं इस वक्त अपने शादी के मंदब पर नहीं हूँ तो कहा बें मैंने तुम्हें रेस्टरॉन में आने के लिए काशा था कब बूला तुमने इक लेटर दिया तुमने वो पढ़ा नहीं तुम वहीं रुखना में भी वहां पर पॉच्छता हूँ, ठीक है, जाओ, जाओ अंजली को लेकर आओ, मैंनत मत करो, मैं जा रहा हूँ, तेरे अलिया नहीं पेवकूफ, पेवकूफ कौन बनने आ ले तो पता चलेगा, मझे उगली को दिखाई त अरे, सुलो, अंजली इधर नहीं है, तुम लग कान हो, तुम लग गोए, जो अंजली को किटनाइप करने आए, लेड़ी, ढिकलो यासे, लेकिन क्यों बेटा, अंजली को तुम ले किटनाइप जिया या, अरे, मुझा पता अंजली कहा परे, जल्दी चलो यासे, है, क्यों रहे, ये लो इससे दुलाईगा, मारने के अलावा तुझे और कुछ आता नहीं है, जानू, अब गिरेंवे को उठा, का येिए, प्यासे आता वे को लाजेख वे, क्यासे हमकः चाह through याँ दुग एकिकलो कि के अडिमने के अटता गे विष्ट बात्र वारा लोज़ित है? अरे, मन रह्ागा रैल्या, ऊग रहुटार ठिसे करो आरे, मुचे शोरके बच्छahn ऊपराई छहादा छहाँ सादा बात्या, आरे हादा मुचे पिंद Tru't हरी, चटे जढगों करुछे! छो बाक हरी जलाद αλλά आरानालाा हा खाला जगा! किरुछ टात कि जढगी है हाहख कि कि कृ strengthen झान चान का दे पूल… झे ब έक रहा रहा कि ऩजने यहातने रावाब, रावाब, आफावाब, शोद रले, आजा, सोजा, सोजा, लोने सोनाओ, आई हमेंगा, अइण मैं? कि अधिक्र मत करो सेर हमें तो क्या कम है बाकी सब बादी कम है बहुत जल्द वो लड़किया आपके पास होगी सेर इंतजार का फल मेठा होता है कि अधिक्या वह प्वाट्मा विचा कर उसका पंशी चल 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 चटी अ ओ नो वो लोग हमारे पीझे आरें तीक है ठीक है चल्दी राट के दरमादा को दो कि अ कि अ कि कि पुलिस भी पिछे पर गई हमारे तो रही कम्रा, पुखलो उसे अंचली, इस माइट नाइफ अंचली के आमसे भी इंपोर्टन रहा है जैक अंचली वेंट अप दे हिल नहीं मिली मन्जिल, अब या तो हो जाओ अरेस्ट या खुद को करो किल कुछ। मम्मी अजली जली बाइट अजली बाइट। बोले ही कमला आगे ले आगे ले ये सब कौन है अधित्या यहां हो क्या रहा है और तुमने मेरे कपड़े क्यों पैने है अई लव यू ना अंजली शराप पी कराए हो जिर्फ इसने नहीं हम सबने पी रखी है अंकल बाहर कैसे आए यह सूपर एडवेंचरिस और चोर है चोर है एक बहुत ही काबिल चोर और तुम कमला नाइस मीटिन यू एड़ी की गल्फरेंड है यह फुल टाइम अनरवर्ड डॉन है जिसने अब तक अब तक अब ट्वेंटी खून की है पुलिस और भाइलोग सब लोग इसके पीछे हाथ दोके पड़े और यह मेरे एक प्रोफेशनल गर्ल फ्रेंड आदी के बर्दे पर इसका वननाइट बेस्ट गिफ्ट है क्या गिफ्ट वो एक अलग स्टोरी है पुरसत में बताऊंगा अभी बता दो कैसे तुमने काम तमाम किया काम तमाम कर दिया काम तमाम मतला प्रब्लम सॉल्व किया दूसरे उन्होंने जयन के साथ मेरी शादी फिक्स कर दी यह सब तो मुझे भी पता है तुम्हें कुछ नहीं पता मैने नाटक किया कि मैं जयन के साथ शादी करने के लिए राजी हूं और सामान वाले सूटकेस इस तुम्हें दे दिये तो मैं और डैडी पहन रहे है इडियट मेरे डाट बहुत स्मार्ट है जाद ही शादी की बाद उन्होंने मुझे लास मिनिट बताई और उसके बाद बहतर होता अगर इसके पापा को फोन करने से फहले मुझे पता Цीड जाता मैं तुम्हारे बारे में इसके पापा से बहुत सारा जूट बोला है मैंने बोला कि बीमारे लटकी को गुमा पिराके छोड़ं करने वाले घटि आदमी आप अपने बेटे को खोने के खयाल से मैंने यह नीच हरकती रोको रोको आदी क्या कर रहे हो रूप जाए तो नहीं रोकता कब से कब इस प्लैन के बारे में मुझे तो पताया होता जो लेटर मैंने तुम्हें दिया था उसमें पूरा प्लैन लिखा जो असली लिखावा है तु यह पढ़ ले ऐसे मत देख्या तुम मेरा बेस्टी है ना अंजली के डर से तुझे खो दूँगा इसलिए यह सब किया आइम रियली सॉरी यार भड मजाए तू और तेरा सॉरी तुम सबने मेरी लाइफ पर पात कर दी उत्रा नीचर क्या यार हम तुम्हारे डैट को कॉल क्या और स्टीव ने लेटर क्यों चुपाया और मुझे वह सब कोई नहीं चाहिए मुझे सिर्फ तुम चाहिए I love you अंजली मैंने जो रिंग दी थी वो कहां है उसे सेफ रखने के लिए दूर के बैंक के लॉकर में सेफ रखकर आया हूँ इस थार्ड क्लास अंगूठी को भी पेट देता हूँ वैसी सेम रिंग तुम्हारे पास भी है प्लीज अंजली घलत फैमी हो गाई थी रेस्टरान में तुम्हाना वेट करते हुए मुझे ये रिंग पड़ी मिली तुम कार रोकते हो या में कूच जाऊँ रुको लोकता हूँ लोकता हूँ प्यार के लिए कभी-कभी जिन्दगी भर वेट करना पड़ता है तुम्हें तो ये यकीन तक नहीं था कि मैं आऊंगी अरे एक बार भी तुमने नहीं सोचा कि अंजली ने ऐसा क्यों किया एक बार भी खयाल नहीं आ कि अंजली तुम्हें छोड़ कर क्यों गई बस तुमने पीना शुरू कर दिया और लड़कों के साथ घूमना फिरना भी मैंने ये रिंग तुम्हें कितных प्यार से दी थी और तुमने उसे निकाल कर फेक दिया आज पहली बार मुझे ऐसा लग रहा है कि मैंने तुमसे प्यार क्यों किया और अब मैं हमेशा के लिए तुम्हें छोड़ कर जा रही हूँ प्लीज एक बार मेरी बात तो सुन लो अब मैं जाकर उसी लड़के से शादी करूंगी जो मेरे डाड मेरे लिए चुनेंगे I hate you, goodbye अज़ कर दोघके से अज़के से चादी करूंगी अज़, अज़! अज़, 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 अज़ टुड भुड एफार पारण पार दुड पार पार! कर दो किर तो प्रादिए में और प्रादिए कि अ. कर दो बस्ट जा हम लगा तो पहा बाद्या हो इंग लुक लेसे लगा है. कि लुए लुए लगा बस्ट लुए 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 झाल झाल हो से हो आज लगके जड़ ह Georg मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं आतत्या आइवल किल यू आइवल किल यू यू चीटा है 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 अलो यारा तुम लोग यहां पर कैसे तु हमें बीच सडक में छोड़ के गया तुझे क्या लगा हमें कोई नहीं पूछने वाला क्या दिमाग पे जादा जोर मत डाल पुलिस हमें यहां लाइए है रुचाओ रुचाओ अधिश्य देशी घी की मिठाई लाए हो ना बिठाई बाद में खाना पहले शेर सुन खुशी ऐसी की मन में ना समाए चलो इसी बाद पर पहले कुछ मीठा हो जाए बड़ा मूखोल लड़ू बड़ा है सर बात किया है मुझे प्रमोशन मिला है मैं एसी पी बन गया हूँ तुम सब नहीं होते तु यह प्रमोशन कैसे होता तुम भी मुझ खोलो राजा हाथ खोल दू तुम्हें पकड़ा तब जाकर तुम्हें इंस्पेक्टर से एसी पी बना हूँ कुछ भी जिंग के के से अपको प्रमोशन मिल जाएगी हां सिर्फ डिंग के प्रमोशन का अप अफुपेक्ट से एकलि बात यह है कितुम रियलेश्टेट कंपनी में वाइस प्रेइसे प्रेइं Casey को व्याँ स्कुष बड़ा प्रकास अगला कि तुम्हें आर्मी के सीक्रिट डौक्यूमें चुरा कर टर्रिसस्टो सप्लाई करते हो यह बोला क्यों वंकर अगर यहीं बड़े अनमोल जस्ट इमाजिन अब इसे कहां सेट करूँ ये जंगल के किसी जंगली जानवर जैसा लगता है इसको पर्मनेंट केस में अंदर डालता हो सर मैंने पहले ही आपकी इतनी तारीफ कर दी अगर मैं जंगली जानवर होता तो मेरा क्रिमिनल रिकॉर्ड कैसे हो सकता है सर क्यों नहीं हो सकता राजा इंडिया में टाइगर्स की गिंति कम होती जा रही है और वो तुम्हारी वज़े से मेरी वज़े से मता हीरन और लोमडी फ़ाना की सजा मिल रही है जो मैंने किया लिंगे लिए अबैर से ड़ेप केस में सिर्फ चिल होती है ऑफासी नहीं रगती है यह तो बता रेप के के साथ खेलना इसका पुराना शॉक है हुआ सर यह लड़की कौन है मैंने से आज तक कभी नहीं देखा आपने देखा ना सर हम एक ही अपार्टमेंट में रहें एक ही अपार्टमेंट में इसने मेरी फीलिंग्स का भी मजाख उड़ाया और मुझे अपने प्यार के चक्कर में फैसागर उल्लू बनाया मैं तो सीरेस हो गई लेकिन इसने मुझे इग्नोर किया इग्नोर? पहले मुझे आई लव यू कहते कहते इसकी जबान थकती नहीं थी और आज मुझे देखता तक नहीं है मैं इस आदित्य को कभी माफ नहीं करूँगी है है तुम इतने टाइन से चाकु लेकर यारा के बारा बजाना चाहती थी अरे तुने इस लड़की को पहले कभी देखा है गया मैंने कहा था ना कोई तो है वहाँ पर इस लड़की को छोड़ दो कंप्लेंड लिख लो और जाने तो इसे सर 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 प्लीज हमें जाने दीजे मैडम कंप्लेंड लिखवाना मत भूलना प्रेसमीट में इसे सही सलामत मत जाना बॉड़ी पर जपो और खुन के निशान होने चाहिए ऐसा केस करना कि दस पंदरा साल जेल में सरे साइको काहिए के कौन है तू वाट एन आइडिया ए कॉंस्टिबल्स कमान इन सब को अंदर डालो और प्रेस कॉंफरेंस बुल्वाओ काहे कॉदु यह आफ़की पूडिया कौन है रहे अपनी यह सिच्वेशन देखकर मुझे कहावत याद आ रही है आसमान से टफके और जेल में अटके सुन यार अंजली की याद आ रही है उसको बहुल जा यार अब तब तो उसकी शादी हो गई होगी किसमत के आगे किसी के नहीं चलते क्या किसमत वे अगर तुने उस दिन वो लेटर बतला नहीं होता तो अपना यह यार अंजली के साथ में हनीओन बना रहा होता जिन्दगी वर्मार कर दिया अब मुझे प्रवचन दे रहा है अब भी बताता हूं तुझे क्या शुर्जर अब चल रहा है यह इंदर आओ तू तो चोल है ना तुझे तो यह लोग खोलना आता ही होगा फोल तो लेता यार पर फिलाल अपने हाथ में कोई पिन या ऐसी कोई चीज नहीं है ना इसका बजा वो क्या है अफराद अफरी में फोन कहीं गिरना चाहे इसलिए मैंने उसे अपने पस्नल लॉकर में रग दिया था निकालता हूं काम की बात बोल रहा हूं अन्जली को मैंने केड़नाप कर लिया है क्या चाहिए तुछे हह करें ओस ते पास जो मेरी फैन है वो चाहिए मैं कैसे मानलों लो दू क्या रॉस नहीं अबहें मैं असली सादू हूँ तुछेजेrating करके बताओं क्या एक मिनेट है हम बाद कर है अधित्य बोल रहे हूं यह तो पदमा है यार हां सही का मैं अंजली हूं इन लोगों को पदमा नाम की लड़की की तलाश है इसलिए मुझे पकड़के अपने साथ ले आये मैं कब से कह रही हूं कि मैं अंजली हूं फिर भी मैं अंजली हूं पदमा तुम नहीं इन लोगों को असल में मेरी तलाश है यह मेरी वज़े से हुआ है अच्छा करेक्ट पदमा अगर हम कहा दे हम तुमें नहीं जानते तो वो तुमें जाने देंगे ऐसी बात है क्या चुपकर क्या बखवास कर रहे है पहूंदे मैं अगर तुने कमला को मेरे हवाले नहीं किया न तो भीर इसे मार डालूँगा हाँ अवे डफ़र की ओला जो तुझे करना उसके साथ कर ले भाड में जा नो रिस्पेक्ट हां वाही के रिस्पेक्ट नहीं करी पदमा को अगर सच में मार डाला तो बिना वज़े के वो कभी क कमला को पकड़ने के लिए नया प्लैन बनाना पड़ेगा जुझा कई बोल अगर है अगर अन्जली नहीं है तो इसने पहले कियुश और पॉल सकती थी आधिते से बात करने के बाद अचे ना की अंचली से कुछ अर बन गई मतलब ये बचने के लिए कर रहे थी हाँ बाई तो अंजली है? नहीं हूँ, गदे. गदी, रिस्पेक्ट कर दो. सॉरी, सर. अंजली नहीं हो, तो यह पहले बोला जाये था, उससे बात करने के बात क्यूं बोला? मुझे डर था के आप मुझे मार देंगे. इसलिए मैंने अपना नाम अंजली बताया. और मैं तुझे क्यों मारता है? क्योंकि मुझे उठाने के लिए मेरे पीछे गुंडे आ रहे थे वो सीनु भाहिया है ना उनके छोकरे लोग सीनु भाहिया ये कौन है? हमारी मस्ती कंपनी के ओनर कौन सी कंपनी? कंपनी जो देती है कंपनी करेक्टर धीला लग रहा है इसको तुम लोग घर्चे पामी दो कुपचे मैं फोन को साइलेंट पे डाला है वाइब्रेशन मोड पे तन बदन डिस्को करने लगता है अब तांस क्या कर रहा है फोन उठा अलो अलो मामा बता तो तेरी गर्फरेंट को छोड़ू मोड़ू या फिर तोड़ू अपने कामे राई का तेल डालके सुन ले कल मेरी गर्फरेंट की शादी हो चुकी है अब तक तो सुहाग रात भी हो चुकी होगी यह बोल रहा है तो मुझे हो क्यों मार रहा है तो सब जोल चल रहा है उसे पता नहीं तु कोन है मुझे पद्मा चाहिए और वो उस अधित्या के पास है तेरा अधित्या के साथ चक्कर चल रहा है उसने तुझे केटनाप किया और फिर तुझे भगाने की कोशिश की सही पकड़ाना है हमारा ब्रेक अप हो चुका है अबे ओए मेरे साथ ना स्यादा नो टंकी मत करना तो तो रुक मैं अभी तेरी ना उस अधित्या के साथ डिरेक्ट बात कराता हूँ तू उसके भेजे में सारा मामला घुसाएगी उसको भूलेगी कि हम तुझे टॉर्चर कर रहे हैं मुझे तो बस पद्मा मेरे पास चाहिए पद्मा इन और तू आउट समझ में आया ये पद्मा कौन है पद्मा कौन है वो तो बहुत खुपसूरत लड़की है ची ची ब्रेक अप के एकदम बाद उसने ये सब शुरू कर दिया उसको फोन लगाओ चलो जल्दी आदिट्यétait तुम जाना नहीं जाते मेरे साथ क्या हुआ पद्दू ओडफर वो लड़की तुहारे पास है क्या क्या तुम कमला की कंब रही हो कमला ये तुम कितनी लड़कल को जानते हो कमला को दो कितनी करी तीन अरे बोला ना उनसे के दो कि हम तुम्हे नहीं जानते वो तुम्हें छोड़ देंगे पर ये मुझे तभी जाने देंगे जब तुम्हेने पदमा दोगे नहीं दे सकता वो भी मेरे लिए इंपॉर्टेंट है उसको वाह भेजा तो मेरे पापा गए अगर ये रेप की बात करें क्यों पकाले होजा अंसर तुम्हाइब क्यों अंजली की मांगे और बोला बन रहा है किड्नेप साधा मासूम मत बन अरे बेटा इनको लगता है कि आमने इनकी बेटी को किड्नाप किया अंजली को लेकरा मैं तरी उससे शादी करा दूंगा अबाप वहां के से पोचे यह मुझे सडक से उठाकर यहां ले आए धुलाई भी बहुत की डैडी है अगर तुने चुप चाप मेरी बेटी को मुझे नहीं सौपा तो तेरे बाप को मां डामगा और अगर अंजली को लोटा देगा तो फिरोती के पैसे भी दे दूंगा अब तक मुझे यकीन नहीं कि अंजली किड्नाप हुई है तेरी बेटी को तेरे पास लेकर आऊंगा और पैसों के लिए नहीं अपने डैडी के लिए तब तक मेरे डैडी का अगर एक बाल भी बाका हुआ तो तेरी खाल खीच के उसका पोछा बना दूंगा यह मेरा शेर अधित्या डैडी आप बिलक अच्वे नहीं आता हुं सब को एक साथ कैसे उठा लिया अक्सिडेंट के वक्ग जब पदमा घारी से उतरी तो साधू कमला समझ के पदमा को अपने साथ ले गया मेरे डैडी सड़क पर खड़े थे तब अंजली के पापा के आदमी उन्हें अंजली समझ के ले गए गए वो और उसके लोग अंजली को उठा के अपने साथ उसके अड़े पर चले गए अधी क्या सोच रहे हो डैडी को छुडाने के लिए अंजली को पापा के हावाले करना होगा अंजली को छुडाने के लिए पदमा की कुर्बानी देनी होगी पदमा को छुडाने के लिए मु डाइडी के लिए मरने को तैयार हो तुम मेरे लिए जान दे सकते हो हाँ, जो नहीं हाँ, बोल, सुनो ना, गुरू, भाई, डार्लिंग, अबे कोई एक बोल हाँ, भाई, आपने जिस लड़की को किटनाप किया हो, मेरी गर्फरिंड है प्लीज, उसे कुछ मत करना, पर तुने ही तो कहा कि वो अंजली नहीं है, पर वो अंजली है, क्या कंफ्यूजन है, उसने ही भोला कि उसका नम पद्मा है, पद्मा, ओ शिट, यह किसको फोन लगा दिया, है, कमला को इदर लेकर आएगा कि नहीं, कमला चाहिए, भेक मैं भी नहीं दूंगा, निकारी, इतने सारे नंबर जमाऊ गए के गंफ्यूज हो गया हूँ, इतने सार चुकर, ओरक्टिंग, घड़ी-घड़ी ड्रामा करती है, तेरी फ्रेंड पद्मा आप तक यहां पर नहीं है, तो क्या हुआ, तू भी तो पद्मा से कुछ कम नहीं, गलट टाइम पे नेटवर्क लग गया, यह लड़का फिल से क्यो फोन करा है, हेलो, दादा, भाया, कर रहे हो, दादा, मैं कमला को आपके हवाले कर दूँगा, बस मेरी अंजली को लटा दो, यह कमला कौन है, मुझे तो मेरी पदमा चाहिए, ओ तरी, बिना मुले फोन काट दिया, इसका मतलब दादा, उसे सबक सिखाना पड़ेगा, कैसे रे, प्रोग्राम शुरू करते है क्या हुआ दादा, आपकी गाड़ी में ब्रेक क्यों लग गया? वो आज बहुत थका हुआ हूँ ना, बहुत ज़्यादा काम कर लिया है मैंने, उपर से खाना भी नहीं खाया उस चाहिल का फिर से फोन आ रहा है, उठाओ क्या? हैलो, दादा, भाईया, गुरू चेले ज्यादा रिष्टा मत बना, फोन उठाते है बहुत प्यार से बात करता है, उसके बाद सटक जाती है तेरी पहले क्या पागल खाने में था तू? भाई, भाई, सौरी भाई तो अब मान क्यों नहीं जाता कि वो तेरी गर्फरेंड है ने, वो नहीं है भाई तेरे दिमाग का इलाज करा अरे, सुनो मेरे भाई, वो अंजली ओ या पत्मा तुमें क्या करना है? तुमें कमला चाहिए कि नहीं? कमला चाहिए? हाँ, तो बस, मैं तुमें कमला दे दूँगा, तुम मुझे पत्मा दे दिना तुम क्यों तकलीफ उठारो यार मैं खुदा आजाओंगा बहुत चालू है मेरा अड़ा देखना चाहता है मुझे कुछ नहीं देखना है बस मैं कॉल करके बताऊंगा कि हम दो कहां पर मिलने वाले हैं मेरे अंदर कसे जाग गया तुझे जोट दूगा तव मेरा क्या होगा तुछ जाने तो चल्दा प्रोग्रम शुरू करू ना शॉरू करूना एक और प्लिस बाया वे बोलके मेरे कान पुरी दरब पकातिये है अब थोड़ी ज़क्रव पोन-पोन-पोन-फोन-व्वन-वन- देख तुझे तेरी पदमा तो मिल जाएगी, लेकिन अगर अंजली के शरीद पर हरोज भी आई तो तुझे नोच के फार दूँगा, जिसको जो चाहिए वो सब मिल जाए, तो सब कुछ ठीक हो जाएगा, कैसे बचाओगे सब को, बचाओंगा, बचा के ही रहूँगा, मैं तुम्हें पदमा डैड़ी अंजली किसी को कुछ नहीं होने दूँगा, क्या हुआ? पर मुझे कौन बचाएगा, तुझे क्या हो गया? पम्मी मोरी गियो, डॉक्तर! कई इस लड़्के ने पॉईजन दूसरे इंसान के लिए पॉईजन कैसे नहीं सकता यह सफ शुगर सिरभ थारा याब तक जिंदा वह लेकंगादी के लिए पॉयजन कैसे वो एक सिर्सिर्प इसकी दाड़ी कैसे वह एक शुगर पेशंक है इसका मतलब है किसी ने पॉईजन वॉईजन नहीं लिया नहीं सर चलो मेरी जान चूटी अब चलो अंदर सर एक बार बाहर आ गए तो आप इस अंदर जाने का दिल नहीं कर रहा है दिमाग खराब हो गया क्या उतना है जितना आपका नकली मेकप सर टॉप कॉलिटी मेकप है औरिजनलेटी होती तो मदा था चोट नकली है तो मेकप डुपलिकेट नहीं तो क्या ओरिजनल होगा अमैना अभी डुपलिकेट को ओरिजनल बना देते हैं आए उन्हें जाने दीजे सर ऐसी धुलाई हुई है आपके चेरे का मेकप वैसे का वैसे ही अबे ये डगकान के ज़िए उरिजनल खून है कि क्या वा खोई हुई कार का कुछ पता चला क्या अवरे कवरी वेकल के बार में पीछे राकर के पूछो तुम्हें इस कार को छुनें नहीं दूँगा यह मेरी नहीं कविता की कार है अरे क्यों पताया हुसे अरे कावी टाइब सेटिक कर आओ कविता के साथ में गाड़ी ले जागे तो फिरी सेटिक बिगर जाएगी अरे रूप जाए परे पडान मतले मेरी जान कार लेकर वो लोग कहां गये हैं एक्चली उकर मेरी है सर तो पुलिस स्टेशन से भागने में उन मुझरिमों की मदद तूने की है क्या मैं जलो बॉइस उठाओ इसे और मारना शुरू करो हाई कमला दीदी आ गए देख चलो रहे तुम सिब ठीक हो ना आप उन लोग ठीक है आपको देखा तो दिल को चैन और मन को करार आ गया सादू का पता नहीं चलने तेंगे दीदी दी मात बोल पता चल गया है अबे तू यहां पर क्या कर रहा है अबे शाने है तू इधर कमला इसके पपा की गल्फ्रेंड है किसके इसके इसके पपा की फिर तो सही जगे बहात मारा है यह कंद यह कंद अरशानु की बीच पर टेंशिन किया लफड़ा दीदी के पापा देवराज और सादू में था सादू को लगा कि बॉम बलास में देवराज भाई के साथ कमल भी मर गई लेकिन कमला दीदी को जिन्दा देखने के बाद साधू को यह लगता है कि वो से बदला लेने के लिए है वाट दा हैल मैंने तुम पर भरोसा किया कि तुम आधित्य का गेम ओवर करोगे लेकिन वो आधित्य तुम्हें ही ठेंगा दिखा कर भाग गया नॉर्मली हमारी चंगुल से क्रिमिनल्स जेल तोड़के भागते हैं लेकिन एक बेकसूर लड़का चूरन देके भाग गया ये मेरे करियर में पहली बार हुआ है इंपासिबल कमला को सौपे बिना पत्मा को कैसे बचाओगे? सब होगा, पर पहले पता लगाना होगा कि नरसिमा को पत्मा क्यों चाहिए कहाँ जा रहा है? पत्मा की स्टोरी पता करने है अरे यार dein list यहीं सचेंगसboys नहीं पैरा वाली गुंडे बदमाशों को फोन लगा और जोती लक्ष्मी जनताबार आने को बोल क्या बात है बाई किसी की शादी है क्या शादी नहीं है उससे भी बड़ा जोले सब को उधर आने के लिए बोल सुन मेरे भाई कहां है तू? अपनी पूरी चोर गैंग को लेकर जोती लक्ष्मी जनताबार में आना मुझे कुछ काम है सुनो सुनो ब्रेकिंग न्यूज वो साब जोती लक्ष्मी जनताबार में जा रहे हैं हमें पक की खबर मिली है जल्दी से अपना गेट अप बदलो और तयार हो जाओ बार में कुछ कस्टमर लड़कियों पर फिदा हो जाते हैं वैसे ही कोई अपनी पदमा पर भी लट्टू हो गया पदमा पर? हाँ सर कल रात उसके आदमी लोगों ने मेरे को धोया माफ करना सर मैंने उनको बोला था कि पदमा आप कि उसकी टेंशन मतले तू बस ये बता कि वो पदमा से चाहता क्या है ये तो मेरे को भी नहीं पता है साफ एक टाइप पे दोनों लेला मजनू थे पर आप वो लेला को लुड़काने को देख रहा है हाँ हेलो सुन आदी जल्दी जोती लक्षमी जंता बार में आजा जंताबार किस लिए अरे आना पता चल जाएगा आदे ये सब क्या है स्टीव ये सारे अपने दोस्तें डाटी अंजली पदमा साब को बचाने के लिए इस सारे दोस्त कह के मदद करेंगे मुझे पता था चिंपैंजी जैसा मूँ बना के मेरा गदा बोज बढ़ाएगा आज अब गले लोग जो आप देगा माई डियर वारियर्स रामनें सागर की रमायन में हम सब ने देखा था कि भगवान रामने वानर सेना की मदद से सीता मया को बचाय था पर वो लड़ाई सच्चाई के लिए थी लेकिन ये सेना मुझे नहीं जानती ये तक नहीं जानती के यहाँ पर बुलाये क्यों गया है पर तुम सबने सक्ची दोस्ती का सुबूत दिया है सलाम है तुम सबको इसलिए तुम सबके एंटेटेन्मेंट की जिम्मेदारी मेरी है चिल बियर पीयो और खुब धमाल करो पीयो और जीयो एज़ॉए जॉए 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 भाई मुवत की दारू और पडोजी की जोरू किसी को अजम नहीं होती आपने जारी सेना सो गही है तुम मैं कोई राम नहीं हूँ जो इस सेना के लिए तीर कमान लेकर यूदी के लिए जाओंगा ना वो रावन है और ना आपनी हालत देखी है ना आप तो उन्हें बचाने के लिए सॉलिड प्लान बनाना ही पड़ेगा बनाओगे तो बता रहों बस खौर से सुनो वेट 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 तुम सब को रॉक हाइट एरिया पता है ना सब को वहीं बुलाएंगे प्लान के लिए एकदम धासु जगा है उसके बाद हम फोन करेंगे नर्सिमा को ठीक सारे ग्यारा बजे उसे लेन नंबर टू पर गुलाएंगे कमला और तुम नर्सिमा पर अटक करोगे और इस तरह हम पदमा और अंजली दोनों को बचा लिए नेक्स्ट नेक्स्ट ए क्या करता है तू तेरे प्लान को डीटेल म मैं फाइटिंग में कच्छा निम्भू इसलिए प्लैनिंग इंचार बनुगा इंचार छोड़ बहले इंसान बन नेक्स्ट अंजली के पापा को फोन करूंगा उनको उनकी बेटी दूंगा और अपने डैडी को अपने साथ ले जाओंगा तो अपनी अंजली को जाने हमें अभी इसे वक्त इस प्लैन पर अमल करना होगा बोल राजू जल्दी बता प्लैन क्या है भाई ने किसको फोन लगाने को बोला जल्दी बता सबसे पहले उस मदन मौन के बच्चे को कॉल लगा तू मदन मौन यहां तो इतने सारे फोन नंबर है किसको लगा हूँ दोस ने प्लैन बनाया और अपुन ने तरको बताया मैं जानता हूं तो बाप टेक नमर के फ्रॉड हो जब तेरेको सब बात बताया तो दिमाग की दाई क्यों गर्रेल है चलाना बन करो साड़े ग्यारा बजे आजा है काट दिया है नेक्स कोन है सादू हलो सादू बोल रह यादव राजपाल यादव को छोड़ रमेश यादव बोल रहा हूं तेरा बाप एक इसको बोला वे अपुन इज्जट से बात कर रहा ना तो तू भी इज्जट से बात कर तूने कॉल क्यों किया ये बता रात को बारा बजे लड़की को अपुनके हवा लेकर रोख बजे रोख हाइट्स पर रोड नंबर 3 पर आने का अंजली को वहाँ छोड़ करते को जो मंगता है वो लेकर जाने का एए जरा रुक रुक क्यों बै आदित्य की जगह मुझे फोन करने वाला तू कॉन है तेरी हिम्मत कैसे हुई हिम्मत की बात मत कर मेरा बैलेंस कट रहा ह हो गया कन्फूजन शुरू इस बेवडे रमेश ने आदी के अच्छे खासे प्लान किया ऐसी पुंगी बजाई कि प्रॉब्लम खत्म नहीं हुई बलकि राई का पहाड बन गई जिस साधू को आदी ने ग्यारा बजे बुलाया था उसको यादव ने बारा बजे आने को कह नरसिमा को आदी ने साड़े ग्यारा बजे बुलाया था जबकि टली टुन यादव ने उसको ग्यारा बजे बुलाया और आखिर में अंजली के पापाजी मदन को आदी ने बारा बजे बुलाया था उसको रमेश यादव ने अब साड़े ग्यारा बजे आने के लिग आए एक मिर्ट यहा, तेरी हालत ऐसी है के दारू को भी तुझे देखके नशाचर जाए क्लाइमेक्स का ताइवे है, अर्डियन्स को कन्फ्यूज मत कर, मैं फोन करता हूँ लास्ट डायल मतलब नर्सीमा का फोन, ठीक है हलो, हलो, हलो सर, मैं प्लाणिंग इंचाज बोर रहा हूँ, प्लाइन में थोड़ा चेंज है, आधा गंटा आगे, मतलब साड़े ग्यारा बज़े पहुचन है, ठीक है हे, दस-दस मिनिट में फोन का क्या हादा अगंड़ा आगे पड़ेगा क्या कॉट दिया तेरी तो उसके बाद मदन महन होगा बखरे सॉरी अंकल, बख्वास कम-काम जाना बख्वास? मैं बख्वास करता हूँ प्लान में चेंज है, डैड़ी को ठीक बारा बज़े लेकर आजाना डैड़ी? अब है किसका डैड़ी? जो आपके पास है यह गदा? डैड़ी को गाली नहीं देतने डैड़ी का गला सूख रहोगा जल्दी से खंडी बीयर पिला दो यह ज़रोर सादू होगा हलो? हलो? हलो सादू? सादू? क्या बख रहा है? मेरे साथ गेम खेल रहा है? सार, आप सेम जगह पर 11 बजे पहुँच जाना, OK? पहले तुने साथे 11 बजे आने के लिए कहाँ तो बोल रहा है, यहाँ कोई टाइम पास कर रहा है? एक बात काओं ये फोन लाज्ट डाल नंबर फर्स्ट बताता है और फ़स्ट डाल नंबर को लास्ट बताता है चक कर लेना दुन मुझे लगा था लास्ट Winkler फर्स्ट है या नि तुनने अधित्या के प्लान कबाजinging पाला कर दिया और अब स्टीव ने बारा बजे इस बात से नर्सिम्मा कन्फ्यूज हो गया कि उसे कहा जाना है और कित्रे बजे जाना है लास्ट बट नाट दे लीस्ट अंजली के पपा जिसे आधी ने बारा बजे बुलाया रमेश याद अपने साड़े ग्यारा उसे अब स्टीव ने ग्यारा बजे रॉक हाइट्स पर आने के लिए फोन कर दिया था हो गया कन्फ्यूजन शुरू कुछ ना कुछ करनेंगे टेंशन मत्रया देहा यहार किसी ने मेर Фोन दहा a यहलो थैट्फ़ करने सब्को फोन पे प्लान संजा दिया है मैंने क्या कया पहला क्ल tuk ने किया था मैंने तaly बhos प्लान करना निया था तरा तुम्हें क्या लगता यह सब खेल तुम तीनों ने मेरे प्लाइन की बैंड बजा दिये मर गए अरे यह क्या है तुने तो कुछ लिखा ही नहीं तो अंगुटा जापल कहां बस गया सॉरी भाई लोचा तो हो गया लेकिन लोग मत सोचो मैं देखता हूं क्या करना है कि एस एमस करता हूं मैसेज ध्यान से करना अगार यह हमारे साथ गेम खेल रहा है तेरे ने पहले मुझे 20 बजे बुला है फिर फोर कर गरा बजे और आप एसमस कर रहा है कि साड़े 21 बजे आओ मेरा दिमाग खराब हो रहा है वो सामने आया तो मैं गोली चला दूँगा मेरी बास सुन इस बुढ़े को उसके हवाले कर दे और मेरी बेटी को लेके आप ठीक बैगा कोई गड़बड हुई ना तो इन बाब बेटे को ठोक दूँगा अगर यह शाड़ा है तो मेरा से बाया हाथ है और मेरा मोटा दिमाग पौने तीन किलों का है एक आइडिया है उसके पता है कही टाइम से पहले ही जगा पहुंच जाते हैं इतने कपड़े तो लड़कियां भी नहीं बदलती जितना यह आदित्य टाइम बदलता है असली प्लाइन का पता लगाने के लिए हमें टाइम से पहले पहुंचना है एक अंजे एक घंटे पहले यानि दस बजे पहुंचा ठीक इसी के साथ शुरू हुआ अदला बदली यानि एक हाथ दो एक हाथ लोग का सिलसिला साधू के आदमी बुरका पैना कर पदमा को अपने साथ ला रहे थे अंजली के पापा मदन के आदमी आदी के डैडी को बुरका पैना कर रॉक हाथ की तरफ निकल रहे थे वही नर्सिम्मा अपने साथ बुर्का पैना कर अंजली को ला रहा था। तीनों के साथ अलग-अलग इंसान थे लेकिन सब की मनजिल एक थी यानि रॉक हाइट्स। अब ये कहां से टपक पड़ी। दिमाग का भजिया करती रहती है यार। पता नहीं इसके साथ क्या कनेक्शन है मेरा अब क्या करें प्लाइन को चेंज करना पड़ेगा नमस्ते सर यां किसी को आने मत दो कुट्टे को भी आने नहीं दूंगा सर आज की रात का इंतिजाम हो गया वाव क्या बंदो बस्त किया है गाडी में सुहाग रात नौटी इस पलका मैं कई जन्मों से इंदजार कर रहा था खबराओ मत तुम रेस जीतोगे बेबी अब कवीता तुम्हारी है तुम इसे पढ़ो गाओ या गुन गुनाओ मैं तो इसे देल में बसा के रखोंगा अब इस रस्ती से और टाइट करूँ ना बेवी भी या गाड़ी कि गाड़ी रोको है अनोग रोक में अधित्या आजा अधित्या की जगए उजरात चमन क्यों आया अप उन भी बॉस के बिना आये है ना वैसे ही यह आ गया अधित्या उसको भेज लल्लू समझाय क्या पहले तुम भेज पंच पंचे गुट्डा गर्दी करना हो पहले खुद पर तार से समझ रहा था ना कमान ना बेबी जरा मूझ खोड़ो शटर बंद सुनो है मैं इसको भेजता हूँ तूँ इसको भेज रहे हां ठीक है भेज़ो रहे चल जा समझ की जा सादू के आदमी पदमा को लटा कर कमला को लेने आये थे जबकि मदन के लोग आदी के पापा को लटा कर अंजली को साथ लेने आये थे हुआ क्या अब सादू के आदमियों के पास कविता थी और मदन के लोगों के पास पदमा जा उसको लेकरा, चलो गारी में पड़े, गारी निकाल, वो उस तरफ जाने लिए है, और आधी के पापा, आईला, वो तो कपूर की गारी में, यानि गोलमाल नहीं पूरा जोल जाल है, जल्ली भाग और उसको बखार, जानी बनती है, चल, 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 बैठ थंगा, गुंड़े, यहां से निकल लिए, बेटा कपूर, अब अपना नाइट शोर शुरू करो, आज तो जल्सा है, मेरी जान, तुमारे अंदर के हवस बहारा रही है, और आने दो, आने दो, उसे मेरी जान, आरे जान, मुझे एक प्यारा सा किस दे दे रे, किस बागा था, यह तो मार के चली गई, कहा जा रही है तू, आज तो बच गया रहे इस चर्की से, अलो, सादु बाई, आपने उपने लड़की मिल गए, आ रहा हूँ मैं, उसका गेम ओवर करने, अब कले जी को ठंड़क मिलेगी, यह को न है, मैं कवीता हूँ, कपूर कहां है, और तुम लग मुझे कहां लेजा रहे हो, तु कहां से आखरी, अरे कपूर भान है, आदित्या के लिए काम करता है, आदित्या का जूनियर है, कपूर आदित्या का बॉस है, आचली, अब कर लिए, जल्दी बता कहा है तू, बड़ावला जोलो गया भाई, यह लड़की कमला नी कोई कवीता है, अभीता कोन है, अपने को क्या पता, लगता है साधित्या की कोई बड़ी गैंग है भाई, अपने उसको कम आका, अभी पता चलाया कि उसका कपूर नाम का एक ब हलो, हलो, चाजा मैं बेबी को ला रहा हूँ, तो कहा है पता मैं वहीं आता हूँ, अंजली को कुछ नी होना चाहिए, ओके जाजू, तुम कोन हो, पदमा, कस्टमर्स मुझे रात की रामी बोलते हैं, तुम कोन हो, आदेते किधर है, उसी दर तुझे हमारे हवाले किया है, उसने कहा था कि वो मुझे लेने आएगा, तुम्हारे हवाले नहीं करेगा, मुझे तुम्हारे पास सादू के आदमी लाए थे, अब यह सादू बीच में कैसे आ गया, जिसने मुझे तुम है सोंपा, आदेते से क्या रिष्टा है, कल तक तो कोई रिष्टा नहीं था, प प्लीज, यह लड़की अंजली नहीं है, पदमा है, कहती है, आदेती की पार्टाइम लवर है, मैं जानता था, ऐसा ही होगा, वो लड़का एक नमबर का चालू है, लड़कियां तो सिर्फ उसके लिए टाइम पास है, अंजली को मैंने कितनी बार समझाया, पर वो मेरी एक में सुनती, चाचा आप बिल्कुल भी टेंशन मतलो, अंजली को आपके कदमों में डाल कर ही खाना खाऊंगा, नहीं छोड़ूँगा, चलो, आजा, आजा, बार निकल, वो गंजा अधित्या है, क्या पता, हमारे पास वो लड़की है, जो तुम लोग को चाहिए, हमें जो तुमझेल नों के पास है, क्या, हमारे पास पडमा के तरव है, यह दू कवीता है, कभे, तेरो मेरे geliyor को मालू इन कवीता है उनने थोड़ी पता है, इसके मदल में पद्वों मेलेगी कमला यह सी वहां पर करेगी हमला पद्मा तु मेरी भाओं में आ आजा पद्मारानी तेरा रजा है तयार है लिज़ी तर से कट्टी मरो रह चलो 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 सेटी पद्वों मिल गई यह क्या हो रहे एक मुसीब जाती दूसरी आ जाती है जेट जी उस लॉंड़ने ने हमको मामू बनाया लेकिन आप टेंशन मत लो अपनो रिष्णर वाली को आपके पास लेकर आएगा है कौन किसको लेने आया था और किसको लेकर जा रहा है कुछ लोग तो भरे आता है लेकिन अब खाली हाथ है मिस्स हो गई दादा अब क्या करेंगे यह सब तेरी मज़ा से हुआ थोड़ा पतला होता तो उसे पकड़ लेता ना बड़े बड़े भाई चोकर बन गए भाई नहीं बाई सकुप बाई बन गए है उसने भले मुझे मारा पर यह उसके रोमैंस का स्टाइल है वाइफ का फ दादा वो दर है अब चलो रहे है पदमा पदमा मेरी जाने जाँ चल गाडी में बाइच जाओ गाडी बागा गाडी बागा तो तो तू है अरे पदमा के जौल में जरूर अब करने तो इस ताम पूर्खा पाशन चोगले पहना है अब कर दो पाने रहे हैं बात करने ते मेरे को अलो सादू आए कमला मिल गए ना नहीं बाई कोई और ही लड़की मिल गई चीटिंग करने में उसने पीएजडी करी हुई है तू बस ये बता मैं वहां आओं या फि गुमाता हूँ मिल गई कविता कविता इस पेदिंग बेबी एंटिना पर बार बार मारों के तो क्या दक्शन को क्या पास कर रहे हो मैं जब कार में तुम्हेर साथ रुमांस कर रहा था तो तुम इसी तरह से मार कर भाग गई थी यूचीट मुझे गुंडो ने किड्नाप किया था तब तुम कहा थे तुम तो मुझे छोड़ कर किसी और के साथ रुमांस कर रहे थे ना जिसने मुझे मारा फिर मैं थोड़ी देर पहले कार में किसके साथ रुमांस कर रहा था कि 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 शेटान था वो शेटान नहीं थी तुम राक्षासो हवस के वो मुझे आदित्या के बारे में पूछ रहे थे अदित्या और इधर ऐसे कैसे अगली बार जो मुझे फिर से किडिद्दाब करेंगे तब पूछूंगी ओके खुड़ा हुना, बता चल गया इस सारे फसाद की जड़ अदित्या है, अब देख मैं खुद उसका गीम ओवर करूगा, देख दी जाओ, कमाद मैं तो यहां से जा रहे ज़िता वाद है, क्या अदिवाद है, सामने वैन आ रही है अदित्या, सादू, सादू, मैं नर्सीमा हूँ, अरे यह नर्सीमा कहाँ आगया, चोड़ना यार, नर्सीमा हो या चर्सीमा, अपने को अंजली चाहिए, मिल गई है ना, असा ही बोला, इसको जल्दी भेज, पहले अंजली को इधर भेज, पहले तू वो पार्सल यहां क्या दादा, अभी थोड़ी देर पहले, हमने उस दूसरी आदमी को अंजली सौपी थी ना, अब उसे थोड़ी पता, अंजली एक्स्टेश हो चुकी है, उजड़ा चमन, साइको, चल जा, प्लीज, तुम्हारे हाँ जोडता हूँ, चली जाओ ना, प्लीज, जा, जा, जा मैसा, अंजली को देना था, आपको कैसे दे दिया, मेरी हालत ततरस खाओ, मैस, कुछ पीने के लिए है क्या, अले, ये कोई पीने का टाइम है क्या, क्योंके मेरा गलास हूख रहा है, कंट्री बार पर रुके क्या बार के बच्चा, क्या उल्लू बनाना उसका, पत्ना हमार तो इतना चिला के क्यों बोल रही हो, मैं भेरा नहीं हो, कान के पर्दे भट चाएंगे, पहले ही बहुत कुछ भट गया है, फिर चिला ही, उस अधित्या ने गलत पोडल को बुर्खा पेना के फिर सामें टोपी पेना दी, डादा, अब आगे का क्या प्लैन है, तू बतान अधित्या को चाकु मार के मार देते हैं, तक तेरा आइडिया तेरी तरह ही भारी परिए, अधित्या को मारने का सोचा भी कैसे, अधित्या मेरा लवर है, उसे मैं अपने हांदे से मारूंगी, अलो, अभी तेरा ड्रामा बहुत हो गया, जाधा शाना मत बन, तेरी छावी अंजली आपन के पास है, अरे वो अंजली नहीं पदमा है, मारा मुझे पदमा ही चाहिए, जल्दी लेकर रहा, फिर सा मगज मारी मत चालू कर, सीरा बोल तेरे को मांगती है कि नहीं, मांगती है बहरे, मैंने सुना फिर मेरे को बहरा क्यूं बोला है, तो ही आधित्या है, आधित्या है, अपसे तरह क्या मचमाच चालू है, हमारी लड़की बेच, हम तेरी बेचते है, डाद, आप जाओ, और प्लीज, वो कुछ भी बोला, शानती रहना, सादू की गैंग ने डैडी को लुड़काया तो, डैडी का गभने, अंजली नहीं जाए नहीं जालो सुधारने के कई मौके मिले, मैंने जो भी खफले किये, उनको कच्रे की काली थैली में बान्थ के नाली में बहा देना, मेरी बैचारी अंजली, वो मेरी वज़ा से सब में फसी हुई है, पर तुम फिक्र मत करो, उसको बचाने के बाद, मैं पक्का तुमे बचाने जरूर पर तब तक थोड़ा धीरज रखो, प्लीज, हम हमेशा अच्छे दोस रहेंगे, ओके, हलो, नर्सिमा बोल रहा हूँ, तो क्या करो, अब और क्या करेगा, फिर से हमें गलत पार्टल दे दिया तुने, ऐसा क्या, भूसको सीधा माल कर, तुम लोगो बहुत गुमा रहा है, मैं तेरा खुन पी जाओंगा, और ये जो तेरी गल्फ्रेंड है ना हमारे पास, उसको तुझे खुन दोनेट भी नहीं करने दूँगा, वो तुम्हारे पास है, और नहीं तो क्या, कितना गुमाएगा रहे तो, अब अंजली तो अस नर्सिमा के पास है, आँ, चुप, फ पत्मा हमारे पास से ले जाएए, और अंजली को लेकर आना मत भूलना, उसको भेग हमलों के बाद, और ये ले तेरा पार्सल, जाओ पत्मा, मैं तुम्हारे हाँ चोड़ताओ, फ्लीज चली जाओ, डरो मत, मैं बचा लूँगा, इसको लेगे जाओ, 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 जाओ अंजली, कमला, साधु आए, तेरा गेम बजाने को मंगता है, या तो हो तेरा सरधार से अलग करेगा, या कुला पुरी गुशा के तेरी भेल पुरी निकालेगा, उसके मूट बेटी पेड़ेटे, दादा, यह अधित्या न, बहुत टलेंटीड है, अब तेर को उसमें ऐसा भी क्या दिखाने, यादा है, उसने पद्धमा के बारे ने क्या बोला था, पद्धमा, वो तो सबकी पार्ट टाइम गल्फेंट है, वो तो है, वैसे उसने बोला था, उसकी अंजली नाम की भी ग गल्फेंट है, यानि क्यों सट के लिए, वो उसकी तीसरी गल्फेंट है, दादा, आप किसको पता कि उसकी कितनी सारी गल्फेंट है, हेड ओफिस एक है, और ब्रांचिस कही सारी, आज कल प्रोटेक्शन इतनी ज्यादा आ गई है, कि सब चलता है, पर एक लड़की जरूर आदितकी रहा देख रही होगी, दादा, लगता है, उसमें ऐसा कुछ है, कि हर लड़की, उसकी गल्फ्रेंट बनना चाहती है, और उससे चिपड़ जाती है, कि अरे, पत्मा मिली की नहीं, मैं उसको यॉपड़ने चाना हूँ, जा चलती पकड़, चलो बे, भाई गाड़ी साइड में लेले रोक रूब बातरूम लगे है किसको इसको जा करवा किला आप यही रहे ना मैं इसके साथ जाके आप चल जल दी तुर कॉप्चों भी चलते हैं मैंने बहुत गलत यह की तुम्हें बहुत थेस पहुचाई आप कर दो मुझे सिर्फ तुम चाहिए आप कर दो मुझे सिर्फ तुम चाहिए मैं तुम्हारे बिना रह नहीं सकते आधित्या आई लव यू टू चलो लेट्स केट मैरेड ना अब तक कुंडली में सिर्फ राहू था अब तो राहू के तुशनी सब बढ़ गए कुट्टे के मौत मारने के लिए तैयार हो जाए अधित्या मेरा बच्चा अधित्या इसारी पत्मा यहां पर बहुत कंफ्यूशन है यार यह उजड़ा चमन कान है अधित्या पद्मा को एसी मक्त हमारे हवाले यहाद रहा कीदर कुई सिंदाने बचेमा थे अधित्या मैं तेरे को फाइनल वार्निंग देता BROWN मेरे हवाले कार थे वर यहां यह पदमा तुम्हार लिए इतनी इंपोर्टिंट है अब पता चला तुम लड़कों के लिए पागल हो अजली बात कुछ और है तुम समझ नहीं रही हो कोई ज़रूरत नहीं मैं जयन से शादी कर लूगी अंकल पीस चलिए अंजली मेरी बात तो सुनो प्लीज जब मैं तु यह उसक्य रष्टा है प्यार का के अंकल आप तो रसिल्य निकले तुम लड़की हो ना आधी लड़की हूं हाँ इसको क्या कच्छर के डिबे उठाजाय था? चलो जयन चलते हैं प्यार एक से और शाधी किसी और से ये तो बेशर्मी की हद हो गई पर मैं किसी और से प्यार नहीं करती लेकिन मैं करती हूं, ओके? मैं नहीं पद्मा पे फिदा, मेरा बीटा है राइट बबाबा, देट्स मी, I love Padma, हमें एक होने से कोई तूफान, साइकलोन या सुनामी नहीं रोक सकती, यह तो तुधी एक बहुत बड़ी सुनामी है, एक तूँगा हां रप्टा लगा के, बता देती हूं, देती हूं, देती हूं, यह वो है, तो यही है वो जिसके लि एक असली मर्द है, लेकिन यह तो एक लड़के के प्यार में पढ़नी वाला बहुत घटिया लड़का, मेरे बारे में गलत बोला ना तो बद्दुआ लगी कि मतल मोहन, हाय दूँगी, बद्दुआ दूँगी, पापा छोड़ो ना, इसकी धुलाई करके इसको साफ कर अब इससे तुम्हारी शादी नहीं होगी, मैं भले ही एक नंबर का बेवडा और आयाश हूँ, लेकिन मेरा बेटा ऐसा बिलकुल नहीं है, उसे बुरी आदतों के हवाले मैं नहीं किया, पर बेटा, तुम जानती हो, अदित्य कितना नेक और अच्छा लड़का है, प्ली मैं अदित्या से दूर रहूं और इसे बिगाड़ों नहीं, अरे बिगाड़ था तो आदत्या आपको था, एक बात ठड़ने दिमाग से सूचिए, आदित्या से दो साल दूर है कि आप कितने खुश और हेल्दी थे, और जब से वो आपकी लाइफ में वापस आये है, आप चलो, I love you, I love you, Aditya, ये लड़की तुमसे बिल्कुल प्यार नहीं करती, तुम चलो, अरे हट, तुझसे ये किसने कहा कि मैं Aditya से प्यार नहीं करती हूँ, मेरी जो मर्जी, भले ही मैं उसे मारूं, डाटूं या चिलाऊं, बट I love him and he loves me, Aditya वो इंसान है जिसे सिर् बहुत हो गया चुहे बिल्ली का खेल, जल्दी बता कमला काया नहीं तो, नहीं रुको, अगर मेरी पीटी को एक खरूंच भी आई ना, तो कोली मार दूना, अंकल पेवो कुफी मत कीजिए, उसको मार डालेगा, ये सब तेरी वज़े से हुआ है, पहले तो तुझे मारना मुसीबत की जर्म है, उचर्ण से उखार के फैख दो, मारना है तो मुझे मारो, अंजली को छोड़ दो, अच्छा, तेरे को मार के क्या मिलेगा, तु मर गया तो कमला काया है, ये कौन बताएगा, तु सच में गदे की बड़ी वाली आउलाद है, उदी सीक्रेट लिग कर अब तो चोड़ाओ के बात करूँगा, तु मेरा कुछ बिगाड नहीं सकता, है, लुग जा, मारना मार दूगा, बोलता है मारना, बोला ना मार दूगा, तेरे को नहीं, इसको, मैं खुद को खत्म कर दूगा, अगर मैं मर गया, तो तु तु ज़े कभी पता नहीं चलेग अगर कमला को कुछ नहीं करना होता, तो इसे क्यों जाने देता, अंजली भागो, पकड़ा उनको क्या हमारन पौँ तो बoh अबगी क्याँ prix का अबच मैं अज है फड़िते है तो हवाँ प्यार में नाकाम होने वाला अक्सर खुद को तबाह कर लेता है पर तूने राजा शहर को तहस नहस करके अपना खोया प्यार फिर से पा लिया तेरी वज़े से Most Wanted Criminal साधू पकड़ा गया बोनस में नरसिमा को भी पकड़ लिया लव यू राजा हादी ठीक हो ना पादित्या मुझे यकीन है तुम अंजली का खयाल मुझसे बेहतर रखोगे हाद दो बेटा आज सी तुम्हारी अंजली का खयाल मुझसे बेने पाल अंजली का खयाल वी का तुम्हारी अंजली का खया